तो मैं मैं पहले की जिन्दगी और आपकी जिन्दगी बोलती हूँ मैं ये खाओ लेकिन सबर करो नमस्कार आदाब आप सभी का स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम में मैं हूँ आपके साथ शेल जतियागी दर्शकों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हकीम सहाब ने मुहीम की शुरुवात की है जिसके तहट हम अलग-अलग सिटी में जा रही हैं अपने पेशेंट से मुलाकात कर रही हैं लखनाओ गए हम लोग दुबई गए दिली गए मुंबई गए और आज मैं जहां पे मौजूद हूँ वो शेहर है बैंगलॉर और बैंगलॉर में मैं अपने तमाम पेशेंट से मुलाकात कर रही हूँ जान रही हूँ उनकी सेहत का हाल तो बैंगलॉर में आज मैं जिनके घर पे मौजूद हूँ उनका नाम है बीबी सारा गुरानी जी तो चले मिलकर उनका स्वागत करते हैं जानते हैं उनकी सेहत का हाल बहुत बहुत स्वागत है मैं आपकास्तुक्रिया आपका सबसे पहले तो आपकी उम्र जानना चाहूंगी में अम्र 76 है ठीक है और ये आप हकीम सहब से कैसे जुड़ी मैं टीवी से जुड़ी राहे नजात ऐसे प्रोग्राम देखती थी मैं तो मुझे अच्छा लगा और घरेलू इलाज है पूरा तो उससे मुझे अच्छा लगा मैं से जुड़ गई ठीक है आपको क्या तकलीफ थी मुझे डाइबेटिक थी मैं दीक है जड़ डीटिक के एलोपितिक दवाई लेती हूं फिर भी मैं इस यह तो आच्छीछ है ना बगएर अलोपितिक दवा कर ने है थी जावी लेकिस अबस्टे थी तो बच्छी थी जावारी बाताएं उस वाँ ड़स से बच्छी में थी मिलान एहां पर तो मैं रह आपके आपके आफे दौगा काने से मंगा ली तो वो शुरू की तो मुझे अराम लगने लगा पिस अबसे बदे उसके बादे मैं चूरन खाना चूरू की वो छे चीजों का चूरन नहीं देखी वो तो धनिया मेती जीरा सोट वगारा उस से भी मुझे बहुत अराम लगा हर अर्फ साल बीमार होती थी मैं यह खाने की वज़ा से मुझे अब अल्ला के फजल से सब आराम है तीन साल से मुझे कुछ प्रॉबलम नहीं वा शुगर मेरा नार्मल हो रहा है भी और साथ ही मही वो गौन जामून भी ले ली हूं तो ले रही हूं और चल्गुजे का गौन मंगा के मेरी बहु को दी हूं इम्मुनिटी के लिए अच्या नमक जैतुन ले रही हूं उसमें तो नव बीमारियों का इलाज है बोल रहे है तो वह भी मैं शुरूर की तो इससे पहले भी कोई ट्रीटमेंट आपने लिया था या सिधर हकीम साहब से अलोपतिक उसके बाल बाले दौता है साइड फ्रक्निंग कुछ बूसरो तो आपने अलोपतिक दौ़ाई के साथ मैं ले सकती हूं तो आपके साथ जो और लोग भी जोड़े हां मैं कि बाले मेरे परोशी को भी दी ये ये ले वी दवा कि तो उनका भी थायरोड गुग्गा मेरा थायरोड भी कम कर दिये डॉक्टर थारेट के लिए क्या अपनाती थी था थारो नार्म 75 अच्छा रोज एक लेती थी सुबह में डॉक्टर सब कम कर दिये अभी क्या दवाई लिया कि अधनिया अमला मेथी यह उसी चूरन में मैं साथ में लेती थी अच्छा बना के रखी हूं मैं और उनको बना कि दी मेरे पडोसी को उनका भी नॉरमल हो रहा है अहीस्ता आहीस्ता और अध्सी भी लेती हूं मैं अचल्सी भी लेती हैं तो घर में ही सारी चीज़ा बना लेकिए जितने नुसके बताते हैं हच्छीम साथ मैरे बेटे के लिए बीए उपेट खराब रहता था तो उ वहाँ उनको अराम है और एक वनके दोस्त हैं वह भी दमाम में हैं उनको जोड़ों का दर्द भूता हो तो गौंसिया मंगा की दी मैं उनको कैसे रिजल्ट मुलें उनका रिजल्ट वही अभी आया नहीं अच्छा कबसे ले रहा है वो एक तीन महने वे उनों लेगे अब ती अच्छा आप लोग ने भी सबर किया हुगा है तीन मने तक और क्योंसे भी विनानी दवाई फौरण एफेक्ट नहीं करते हैं तो उसके लिए टाइम चाहिए विनानी आई रिदी की दवाएं तो जिसको सबर है और यखिन है वही इस्तिमाल करना बहतर है बिल्कुल बहु है मुझे बहुत फर्खवा है मैं अपने आपको हलकी फुलकी महसूस कर सकती हूँ मैं घर में पूरा काम कर सकती हूँ इसे और कोई प्रॉब्लम अल्ला के फजल सी मुझे कुछ भी नहीं है सर्दी कांसी कुछ ने कुछ होता ही रहता था मुझे उल्टी बगारा ऐसे हर सा साल बीमार होती थी अब तीन साल से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है होता आरामों में ये दवायां इस्तिमाल के सब को बोलती हूं मैं ये खाओ लेकर सबर करो जितना हम अल्ला में एकिन करते हैं होती दवायों पर डाक्टरों पर भी एकिन करना चाहिए आप हकीम साहब स से जुड़ी तो ये मन में विश्वास कैसे आया कि मुझे इनकी दवाई एक बर अपनानी चाहिए और ये घरेलून उसके असरदार हो सकते हैं डाक्टर सब का बेगर्ज पुर्खलूस बोलने का अंदाज ये मुझे बहुत पसंद आया और बगहर किसी वह ऐसे लालच के क कुछ भी पैसे ही नहीं लगता है उसके अंदर कुछ भी अब हम डाक्टर को पास जाओ तो बात करेंगे तो पांच सो पर लेता है डाक्टर बेलकुल इससे बहतर है कि ये जब चल रहाएगा और ये तमें अल्ला की रहमत भी है हुजूर की शिफा भी है और हमारे डाक्ट बोलते हैं उसको ये सब सारी चीज है हमारे डाक्टर सब की दवाईयों में है तो मैम हकीम साहब से कभी आपकी बात हो पाई है एक ही बार भी थी बड़ी मुश्किल से लगता ही नहीं आपके हकीम साहब का फोन उसकी मुझे बहुत शिकायत है मैम अगर हम भी कॉल लगाए कुछ एम एक लिएध हЭ्गे तो हमारा बी नमबने लगता थИ अप है है लगको भी को भी लूग धे अगल तक बोल लकलते हैं और नहीं पनुग सकता है और कभी कभी दुबाई ढ़ दर ढ़ते हैं जाती है हुं चैर रप लोग है ना आप से मैं बोल लेती हूं और एक वस्ट करते हूं कि कोई बहतर दवा बताओ इससे तो बता देते हैं और किस तरह इस्तिमाल करना बता देते हैं काफी है मेरे लिए मैं अच्छी हूं आपकी बात जरूर उनसे कराएंगे लेकिन आप अपने मन की कोई बात अगर हकीम सहाब क को कहना चाहती हूं इस इंट्रिव्य के जरी कह सकती है जब हम दिल्ली जाएंगे आपका इंट्रिव्य लेके तो हकीम सहाब ही सबसे पहले आपका ये इंट्रिव्य देखींगे शुक्रिया नए डाक्टर साब के बारे में क्या करना सूरज कुछ चिराग देखाने के बराबर है और उनका खुलूस उनकी मेहनत जो बेगर्स खिदमत कर रहे हैं लोगों की वो मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसी तरीके से वो खुलूस से लोगों की खिदमत करत हो बहुत सारे लोग पैसा ना बरबाद करते हैं डाव डाक्टरों के पास जाके अगर ये अब डाक्टर साहब की दवाएं इस्टिमाल करेंगे तो उनको हमेशा के लिए बीमारी उसे नजात भी लेगी बलकुल वो बताते हैं गरम पानी प्यों ये सब पताते हैं नह मैं पूरा फालो करते हूं गरम गरम पानी पीती मैं हमेशा तो सारी चीजे आप लिख लेती हैं मैं डायरी में लिख लेती हूं पूरे नुस्के उनके लिख के देखती रहती हूं जो भी नुस्का मुझे बराबर मालूमा मेरे बच्चों के लिए तो मैं उनको बोल देती हू तो जबान की लड़कडाहत भी कुछ लोगों को तोतलापन वगरा से रता है उसकी भी एक दवाई बता है वो दवाई याद है आपको ये इसमें में शहद में काली मिर्ची और रोस का एक खत्रा रोस इसंस का वो पिला दिती हो सुबों में ठीक है मैं जो आपको देख रही ह है और आपकी उम्र 75 प्लस है और बहुत अच्छा लग रहा है आपको देख के आपके चेहरे की रौनक देख के आपको सेहत मन देख के तो जो आपको भी सुन रही है महिलाएं आपकी उम्र की बहुत सारी बिमारियों से परेशान है दवाईयां खाखा के परेशान हो चुक कि इसमें उनको घरेलो नुसके मिलते हैं, इससे कोई खर्च नहीं होता, बस महनत करके जरा घर में बना लिएंगे तो ठीक है, और हो सकता है जरा देर होता है इसका असर, लेकिन देर आया दुरस्त आया, तो इससे वो लोग है, जैसा कि डॉक्र साहब बोलते रहते हैं, इद तो आपके साथ घर में और कौन कौन रहता है? मेरे घर में यहाँ पर मेरे मेरा बेटा रहता है, और बहु और तीन बच्चे रहते हैं, मैं हुबली में रहती हूँ, ताजनगर उनकल में, वहां मैं आती जाती रहती हूँ मेरे बेटी के पास दर, ठीक है, तो बच्चे महर्बानी से हुदूर की शिफा से हमारे महकीम साहब के खुलूस नियत से जवाई दवाई देते हैं उससे मैं बहुत अच्छी हूँ और मैं सब को कहूंगी कि उनकी दवाई इस्तिमाल करो बहुत बहुत शुक्रिया मैं मैं आपने घर हमें बुलाया और आपकी सेहत का हाल जानके भी हमें बहुत खुशी हुई हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको धेर सारी दुआए मैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी शुक्रिया जो आप मेरे लिए यहां तक तच्रिफ ल और आपके जरीए कितने सारे लोग अब ये समझ पाएंगे कि युनानी ट्रीटमेंट कितना बेहतर है शुक्रिया है तो दर्श को देखिए आप सभी ने सुना कि आप अपना ख्याल खुदी घर बैटे बैटे रख सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको विश्वास करना होता ह है आपको एक कदम आगे बढ़ाना होता है घर बैठे बैठे आप खुद का ख्याल खुदी रख सकते हैं घरेलो नुसकों के जरीए युनानी ट्रीटमेंट के जरीए अगर आपको भी मिला है हकीम सहाब के किसी नुसके से फायदा किसी दवाई से फायदा तो आप लोग भ